अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आप सबको बहुत ही आसानी से बनने वाली arbi ke patton ki sabji बनाना बताऊंगी और ये बहुत ही आसानी से बनने वाली सब्ज़ी है। आप लोग देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। अगर आप ये सब्ज़ी खाएंगे तो फ़िश करी खाना भूल जाएंगे। अगर मेरी वीडियो आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और इसे बनाने के लिए कोई तामझाम इसमें नहीं करना है और ना ही इसमें कोई मेहनत है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे अरबी के पत्तों को ले लिया है और इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। और इनमें से जो हमने इसे शाम को मंगाया था और सुबह ये थोड़ा सा मुरझा गए हैं और जो अच्छे अच्छे पत्ते हैं उनको हम निकाल लेंगे और अच्छे से वॉश करेंगे। डंठल को पूरी तरह से हटा देंगे और अच्छे अच्छे पत्ते जो हैं फ्रेश उन्हें हम निकाल लेंगे। फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमने अच्छे अच्छे पत्तों को निकाल लिया है फ्रेश फ्रेश और इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पे इनको दाल में बना बना रही हूँ। ये हमने उड़द की दाल ली थी एक कटोरी और इसको हम ओवरनाइट भिगो कर रख दिए थे और इसे हमने वॉश कर लिया है अच्छे से छिलके को उतार कर और इसे इसे अब हम पीस लेंगे अच्छे से। पीसने के बाद फिर आप लोगों को दिखाते हैं कि हमारी दाल पिस गई है और आगे का प्रोसेस क्या है आप लोगों को बताऊंगी। आप लोग देखें, देखते जाएं और वीडियो एंड तक देखें तो ज़्यादा समझ में आएगा अच्छे से और आपकी जो सब्ज़ी है वो बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार होगी। और ये सब्ज़ी जो है बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार इस सीज़न में आप लोग इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए दाल हमारी पूरी अच्छे से पिस गई है कुछ इस तरह से। हमारे यहाँ इनको बोलते हैं लपेटुआ की सब्ज़ी। आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी जार में मैं मसाला पीस ले रही हूँ। तब तक मैं यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को ले रही हूँ और लहसुन की कुछ कलियाँ दस से बारह।
और ज़ीरा ले रही हूँ यहाँ पे आधा चम्मच, काली मिर्च ले रही हूँ आधा चम्मच। और इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल दूँगी और इसे मैं अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए, इसमें दाल पड़ी थी और इससे क्या होता है, दाल को मैंने रहने दिया था। इससे क्या होगा, जो हमारा हमारा जो मसाला है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। और ये देखिए, दाल को मैं कुछ इस तरह से इस पर लगा रही हूँ। ज़्यादा दाल की लिपाई इस पर नहीं करनी है हल्की हल्की दाल ही लगानी है, क्योंकि जब ये भाप में बनेंगे तो ऑटोमेटिक ये जो दाल है वो अच्छे से फूल जाएगी। और ये देखिए, मैंने यहाँ पे थ्री लेयर्स में पत्तों को, पत्तों के ऊपर जो है दाल को लगा ली है अच्छे से। और इसे मैं इस तरह से फोल्ड कर दे रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं। आप लोग भी इसी तरह से बनाइएगा और बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। और ये देखिए, मैं यहाँ पे दूसरा बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक पत्ते को रख लिया है अच्छे से फैलाकर और उस पर मैं दाल को पूरी तरह से अच्छे से लगा दूँगी। फिर उसके बाद दूसरा पत्ता रखूँगी, फिर उस पर भी इसी तरह से दाल को लगाऊँगी। और तीसरा पत्ता रखने के बाद दाल लगा लेंगे, फिर उसके बाद इसे अच्छे से फोल्ड कर देंगे। इसी तरह आप लोग भी अच्छे से बनाते जाएंगे तो आप लोगों के भी बहुत ही आसान तरीके से बनकर जो ये सब्ज़ी है वो तैयार हो जाएगी। ये देखिए, इसे भी उसी के साथ मैंने चिपका दिया है और इस पे भी मैं दाल को लगा ले रही हूँ। आप जब भी सब्ज़ी बनाएं तो दो से तीन पत्तों पर दाल या जो जिसकी बनाएं वो ज़रूर लगाएं। इससे क्या होता है, जो हमारा ये बंच है ये मोटा बनकर तैयार होता है। ये देखिए, मैंने इस तरह से सबको बना लिया है और गैस को हमने गैस पर पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था। और इस तरह से कुछ छन्नी लेंगे, आपके पास जो हो वो आप, आपके पास स्टीमर हो तो आप स्टीमर में भी स्टीम कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से मैं इस पर रख दे रही हूँ सबको।
और इसे मैं ढक दूँगी और 10 से 12 मिनट के लिए इसको भाप दूँगी अच्छे से ढक कर। ये देखिए, मैंने सबको भी ही इस तरह से रख दिया है और इसको मैं ढक दूँगी और 10-12 मिनट के बाद आप सबको दिखाती हूँ। ये देखिए, कुछ इस तरह से इनका कलर हो गया है भाप लगने के बाद। और इनको अब गैस से नीचे उतार लूँगी, फिर उसके बाद इनको ठंडा होने के लिए रख दूँगी। फिर इसके बाद इनको पीसेस में कट करूँगी। ये देखिए, अब ये अच्छे से ठंडे हो गए हैं तो मैं इन्हें कट कर कर ले रही हूँ। बहुत ही आसानी से ये कट हो जा रहे हैं। तो इस तरह से सारी ही सब्ज़ी को मैं कट कर लूँगी। ये देखिए, और अब मैं इन्हें पकाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो मैंने यहाँ पे लोहे की कढ़ाई ले ली है और उसमें मैंने सरसों का ऑयल डाला है। ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है यहाँ पे। मैंने यहाँ से चार से पाँच टेबल स्पून ही तेल डाला है और जो मैंने मसाले को पीस कर रखा था जार में वो डाल दिया है। और इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे जब तक ये अच्छे से पक ना जाए। ये देखिए, मसालों ने हमारे अच्छे से तेल को छोड़ दिया है और ये अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें मैं कुछ पिसे मसाले ऐड करूँगी, जैसे कि मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है और आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दी हूँ।
और अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी। मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक डाला है और इन सबको अच्छे से मिक्स करके इन मसालों को पका लेंगे अच्छे से, जब तक तेल ना छोड़ दे और मसाले का कलर चेंज ना हो जाए। ये देखिए, और अब मैं यहाँ पे दो पिंच के करीब गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। ये सबसे बाद में ऐड किया है ताकि इसकी जो खुशबू है वो मेंटेन रहे, इसीलिए मैंने इसको बाद में ऐड किया है। और ये देखें मसाला हमारा कैसा अच्छा लग रहा है कलर में। तो इसमें अब मेन इंग्रेडिएंट्स की बारी है डालने की। तो मैं यहाँ पे आमचूर पाउडर ले रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि बारिश का सीज़न है, इसीलिए जो आमचूर पाउडर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो आमचूर पाउडर को हमेशा एयर टाइट जार में रखें। और मैं यहाँ पे जिस हिसाब से आपको अप जो है सालन रखना है उस हिसाब से पानी डालें। मैंने यहाँ पे डेढ़ ग्लास पानी डाला है और मसालों को अच्छे से पकने देंगे, उबलने देंगे। जब पानी अच्छे से उबलने लगे तब इसमें हम जो सब्ज़ी कट करके रखी है वो डाल देंगे। ये देखिए, मैंने ही सारी सब्ज़ी को इसमें डाल दिया है और इनको अच्छे से करेंगे मिक्स। और इन्हें मैं छोड़ दूंगी पकने के लिए पाँच से सात मिनट के लिए, बिल्कुल ही धीमी आंच पर। गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो रखना है। और इन्हें मैं ढक दूंगी एक प्लेट से। और ये देखें पाँच से सात मिनट हो गए हैं इस सब्ज़ी को पकते हुए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से पक गई है ये। और जब ये पक जाए तब इसमें हम कसूरी मेथी ऐड कर देंगे ऊपर से। इससे क्या होता है कि इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। आप लोग भी इस सीज़न में इनको एक बार बनाएं ज़रूर, क्योंकि ये जो पत्ते होते हैं हर सीज़न में नहीं मिलते हैं, बारिश के सीज़न में ही मिलते हैं।
मिलती हूँ ऐसी ही नई नई रेसिपीज़ के साथ। अस्सलाम वालेकुम।